हेलो एवरीवन आप सभी का स्वागत है इफेक्टिव संदीप में और आज हम इस वीडियो के माध्यम से सीखेंगे कि डबलू एच फैमली हम किस तरह से यूज करते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेज में और यहाँ पर डबलू एच फैमली वेन वाई हाव का इन सब का हम लगे और सीखेंगे कि इसकी फॉर्मेशन कैसे होती है तो चलिए ज़रा देखते हैं कि रूल क्या है यहाँ पर सबसे पहले हम बता दें कि जो भी डबलू एच फैमली होंगी वो सबसे पहले आपके स्टार्टिंग में लगेगा जैसे कि जब प्रशन वाच्चक वाक्य में कब क्यों कैसे रहता है तब वाक्यों की बनावट कुछ इस तरह से होती है यहाँ पर रूल है वेन वाई हाओ प्लस वाजवर प्लस सबजेक्ट प्लस नॉट अगर है तो नॉट लगाएंगे अदरवाइस नहीं लगाना है प्लस कॉम्प्लिमेंट एंड कोशन मार्क लगाना ना भूलें यहाँ पर कुछ सेंटेंसे हम लेंगे जिसकी माध्यम से आप सीखेंगे जैसा कि तुम क्यों उदास थे तो डबलू एच फैमली पहले यूज करना है तो वाई हमारा पहले आ जाएगा सबजेक्ट के वाई वर यू सैड वे लोग कैसे बुरे थे हाव वर दे बैड यहाँ पर डबलू एच में हाव भी आता है तो हाव पहले यूज करेंगे फिर है नेक्स्ट मैं क्यों क्रूर था वाई वाई वॉज आई क्रूरूल अब यहाँ पर डबलू एच फैमली आगे हैं वाई सीता क्यों परेशान थी हम लोग क्यों तैयार थे? आप कब बिमार थे? वेन वर यू इल? तुम क्यों तैयार नहीं थी? वाई वर यू नौट रेड़ी? सीता कैसे दयालू नहीं थी? हाव वोस सीता नौट काइन? वे लोग कब थके थे? वेन वर दे टायर्ड? थैंक्यू गाइस तो आप सभी ने देखा की डबलू एज फैमिली का यूज हम किस तरह से कर सकता है इंटेरोगेटिव सेंटेंसिस में? यहाँ रूल बहुत ही सिंपल है आपको हेल्पिंग वर्प से पहले डबलू एज फैमिली लगा देना है तो ऐसे ही बने रही है और फिर मिलेंगे हम जल्दी